तोड़े we will discuss reproduction in bacteria आज हम लोग को reproduction पढ़ना है तो हम लोग देखते हैं there are two types of reproduction दो तरह का reproduction होता है एक को हम लोग बोलते हैं asexual and the second one is sexual reproduction A-sexual reproduction and sexual reproduction अब हम लोग A-sexual reproduction देखते हैं इसमें आता है binary fusion binary fusion क्या होता है binary by means two यानि यहां पर एक bacterial cell divide हो जाता है two bacterial cell में generally हम लोग क्या देख रहे हैं यह bacterial cell इस तरह का होगा इसके अंदर क्या होता है genetic material होगा इस तरह का genetic material यहां पर होता है ठीक है हम लोग देखेंगे plasmid भी होता है अब यह क्या होता है DNA का replication होता है क्या होगा DNA का replication होता है और जब DNA का replication होगा चnungकि do होता है यहां पर निकूलियस परजिएंट नहीं होता तो मेम्प्रेंस से अटेच होकर होगा इस तरह से यह mème्परेंज क्या होते हैं यहां सब्सत्री ना का रेबलेकेशन हो और यह फर्दर दो सेल में नीट हो जाता है यानि जब यहां पर replication हो जाता है after replication cytokinesis होगा क्या होगा cytokinesis kinesis और यह दो cell में क्या होगा divide हो जाता है two bacterial cell का formation हो जाता है इस तरह का यह दो bacterial cell का formation हो जाता है यहां पर क्या हुआ two daughter cell का formation हो जाता है तो यहां पर दो क्या हो गए यह टू डाटर से बैटरियल सेल का formation हो जाता है खास करके हम देखते हैं यू को लाई में किटना लगता है 25 minutes का time में इसमें 20 ness यह दिवाइड हो जाता है यहां पर देखेंगे कि यहां पर 20 मिने में 1000 डाटर बैण सेल का रहरी ने होता हमदेखते हैं कि इसमें क्या होता है दिया ने का ndra हो गा एतिन मिनट डि आने रेप्लिकेशन में लगता है और दो मिनट में क्या होगा साइटो कैनेसिस कैनेस हो जाता है तो बैट्टरिया में एस ऐक्वल डिपोड़क्षन बाइनरी फीजन से होता है या तरुसरा प्रॉसेस में हम लोग देखते हैं बैक्टरिया में एंडोस्पोर फॉर्मेशन एंडोस्पोर फॉर्मेशन होता है एंडोस्पोर फॉर्मेशन मतलो क्या हो रहा है यहां पर हो देख रहा है एंडोस्पोर यहां तक नहीं मुश्टलि ग्राम फॉस्टिटी बैक्टरिया में होता है और यह क्या होता है abnormal condition में हम लोग बोल सुब्सक्राइब adverse condition में यानि कि unfavorable condition unfavorable condition में ऐसा होता है unfavorable condition में होगा और during lack of nutrients कब होगा lack of nutrients का lacking होता है इस condition में क्या होता है कि यह कोई भी cell है उसका cytokine cell वाल के अंदर content होता है यह divide कर जाता है इसको हम लोग बोलते हैं vegetative cell बोलेंगे अब यह divide या इसके अंदर division होता है तो हम लोग देखेंगे यहां पर क्या होता है इस तरह से यहां पर endospom का formation हो जाता है इस तरह से यहां पर क्या हुआ rene PCR होता है जिसको हम लोग cortex वोलते हैं क्या बोलेंगे इसको हम लोग cortex बोलते हं clear cortex और यहां यह क्या वन गया इसको हम लोग endospor बोलते हैं अब क्या होगा जब इसका license होता है mother cell का क्या होगा lysis, मतलब breakdown जब इसका क्या होता है lysis of vegetative cell lysis of vegetative cell होगा तो क्या होगा ये endospom का formation हो जाता है इसको हम लोग free endospore free endospore बोल सकते हैं और इसके उपर क्या होता है cortex होता है cortex इसके उपर क्या होगा यानि ये क्या हो गया cortex इसके उपर क्या होता है coat होता है और ये endospom का formation हो जाता है और फिर ये germinate करके इस तरह का objective cell बना देता है that means endospore formation क्या है ये दूसरा time का होता है अगर हम third one देखें यहाँ पर तो birding भी होता है but birding हम लोग जानेंगे ये rarely होता है birding क्या है rare case में rare case में क्या होगा birding होता है बैक्टरी आंके अंदर otherwise ये नहीं होता यानि endospom और asexual reproduction asexual में binary fusion और endospom का formation होता है clear now अब हम लोग आते है sexual reproduction sexual reproduction three types का होता है यानि हम लोग देखेंगे sexual reproduction में true sexual reproduction is absent in bacteria true sexual reproduction true sexual reproduction क्या होगा absent होता है in bacteria bacteria में true sexual reproduction absent होता है there occurs यहाँ पर क्या होता है या दखना है there occurs recombination यानि genetic material का recombination होता है यानि genetic material recombination हम यहाँ पर बोल सकती है यानि क्या होगा यहाँ पर there is genetic recombination हम लोग यहाँ बोलेंगे there occurs occur genetic recombination genetic recombination यहाँ पर genetic material का exchange होता है true sexual reproduction नहीं होता है अब हम लोग दिखेंगे यह जो genetic recombination होता है इसमें three man methods होता है तीन तरस ही होता है इसका genetic recombination genetic recombination का हम लोग दिखते है three man methods three man methods कौन कौन है first one दिखते है transformation first one is transformation अब मुलोग दिखते हैं transformation क्या है transformation कब से पहले जो reported किया था first reported by GRIPT 1928 में diplococcus pneumonia bacteria में किसमें क्या था reported and diplococcus diplococcus में reported क्या था अब इस transformation में क्या होता है कि genetic material का यानि genetic re-combination genetic material का exchange होगा from one bacterial cell to another bacterial cell through unknown mechanism यानि genetic material का transformation एक cell से north में हो जाता है एक bacterial cell से दूदरे bacterial cell में हो जाता है यानि एक bacterial cell से दूसरा convert कर दाता है दूसरे type के bacterial cell में या हम लोग कोल सकते हैं कि non capsulated bacterial cell converted into capsulated bacterial cell यहानि हम लोग यहां पर क्या कोल सकते हैं यहां पर कि there is transfer of genetic material transfer of genetic material from one bacterial cell to another bacterial cell one transfer of genetic material from one bacterial cell to another bacterial cell यह एक से दुसरे cell में transfer हो जाता है अब यह transfer होने का mechanism क्या है unknown unknown mechanism से transfer हो जाता है यानि हम लोग यहां पर गया हो non capsulated से यह किस में convert कर गया that is called transformation यहां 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 पर transduction that is transduction that is transduction and बति यह होता है यह सक्क्राथ सक्क्राथक्यू कर यूग किस state that means Transduction में क्या होगा transfer of genetic material from one bacterial cell to another bacterial cell by bacterial effects transfer of genetic material that means DNA A, from one bacterial cell, one bacterial cell to another bacterial cell, another bacterial cell, by bacterial phase, by bacterial phase, by bacterial phase, yarni bacterial phase के दुआरा क्या होता है, एक cell से दूसरे cell में genetic material का transformation हो जाता है, yarni genetic material क्या हो transfer हो गया, यानि यहां पर दिखते हैं, batterio phase क्या है, battery phase मतलब है, जब वारस का infection कहां पर हो, virus which infect bacteria, virus which infect bacteria is called batterio phase, यानि इस तरह कहां हो दखेंगे, यह batteria है और इसका genetic material है, जब कोई virus का infection यहां पर हो जाता है, यह virus का infection हो गया, हम इसको बोनते हैं batterygo phase, तो यहां से क्या होगा GENETRIK MATERIAL का TRANSFORMATION होता है और यह क्या होता है? VIRAL हो जाता है तो TRANSDUCTION में क्या हो रहा है? यहां पर भी SEM CASES नहीं है कि TRANSFOR OF GENETRIK MATERIAL एक से दुसरे से में हो रहा है एक BATERIAL से दुसरे में हो रहा है लेकिन किस के THROUGH हो रहा है तो THROUGH BATERIAL FAKE के THROUGH होता है CREAR? NO अब हम लोग तीसरा आते हैं THIRD TYPE IS CONZUGATION CONZUGATION अब CONZUGATION क्या है इसको देखे? CONZUGATION मेंस क्या होता है? सबसे पर नहीं देखे हैं इसको REPORTED किसने किया था? FIRST तो FIRST REPORTED BY LENDER BY AND TOTUM 1946 REPORTED BY TOTUM LENDER BY TOTUM नहीं सबसे पहले REPORTED किया था अब इसमें क्या होता है? देखे हैं CONZUGATION में कि यहां पर क्या है जब दो BATERIAL CELL क्या होगा? PHYSICAL CONTACT में आता है फिर GENETIC MATERIAL का TRANSFORMATION होता है यानि यहां पर हम लोग देख रहे है कि दो BATERIAL CELL है इस तरह का एक BATERIAL CELL होता है और इस तरह का एक BATERIAL CELL दो BATERIAL CELL है तो यहां पर हम लोग क्या देख रहे हैं इस तरह से हम बनाएंगे BATERIAL CELL अब यह BATERIAL CELL में क्या है? यहां पर इस तरह का यहां पर हम इसमें positive stand होता है और इसमें negative stand होता है यहां पर देखेंगे जहां positive stand होता है इसमें होता है f zine यह f factor F Factor होगा यानि इसका अपना जो जन्रेटिक material है और यह जो F Factor होता है F Factor क्या करता है और यह हम दखते हैं Pili यह क्या है Pili तो इसी एक सेल में Pili present होता है अब यहाँ पर यह F Factor क्या है duplicate होता है और फिर यह इस सेल में transfer हो जाता है तो यानि यहाँ पर पहले क्या हुआ यह replicate कर गया duplicate कर गया और एक सेल यहाँ से transfer होकर दूसरे में चले आता है तो यह भी क्या है अब यह positive है तो यह भी positive stand हो जाता है यानि क्या हुआ transfer हो गया किस से हुआ with the help of Pili क्योंकि इसमें हम देखते हैं Pili present होता है तो यह Pili को हम लोग यहाँ पर sex Pili भी बोलते हैं clear तो one cell का bacterial genetic information दूसरे में क्या है transfer हो जाता है कब होता है यानि transfer of genetic material from one cell to another cell कब होगा when two bacterial cells physically come in contact हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि किस condition में होता है when two bacterial cells two bacterial cells physically come in contact come in contact genetic materials from one cell यानि जब दो contact में आता है तो genetic material from one bacterial cell transform या move into another bacterial cell through through conjugation tube through conjugation tube which is formed by that is called sex physically यानि conjugation tube through which is formed by sex physically यानि इसका हम लोग सेक्स पिली बोलते हैं तो इस पिली के दुआरा प्रिजेंट होता है यानि यहाँ पर क्या हो गया यह जो cell है यह donor bacterial cell है और यह क्या हो गया donor bacterial cell है और यह recipient bacterial cell है यानि यह donate कर रहा है किसको recipient को यह receive कर रहा है तो इन बेटिन टू पेटरियल सेल क्या होगा एक्सेंज होता है जन्नेटिक मैटरियल का एक्सेंज हो रहा है तो जो डॉनिट कर रहा है और जो रिसीव कर रहा है और रिसीपेंट बेटरियल सेल कराता है तो यहां पर क्या है जन्नेटिक मैटरियल का एक्सेंज हो गया थू इसको बोलते हैं हम लोग कंजूगेशन का बोलने यहां पर कंजूगेशन अब याद रखना है कि यह जो F Factor है या पीली है यह कहा होगा डोनर सेल में ही प्रेजेंट होता है यहां पर नहीं होता यानि कि डोनर सेल हैविंग F Factor and Sex Pili Sex Pili भी हम देखेंगे यानि Pili and F Factor F Zine कि अबल प्रेजेंट होगा Pili और यह दोनों प्रेजेंट होता है डोनर में रिसी पैंट में नहीं होता रिसी पैंट में लेकिंग करता है तो इस तीन प्रोसेस से ट्रू सेक्शल रिपोर्डक्शन इस अपसेंट बट जनेटिक रिकॉंबिनेशन जनेटिक मेट्रियल का एक्षेंज होता है इस तीन प्रोसेस से ट्रांस्परमेशन, ट्रांस्पर्डक्शन, एंड कंसूबेशन